नमस्कार दोस्तों, सबसे बड़ी BREAKING न्यूज सामने आ रही है कि Manolo Marquez को भारतीय football टीम का नया हेड कोच बना दिया गया है। भाई इतने दिनों का जो ये सस्पेंस था ना कि नया कोच किसको बनाया जाएगा, तो आज ये खत्म हो चुका है। AIFF की मीटिंग थी और उस मीटिंग के अंदर भाई डिसाइड हो चुका है कि भारतीय football टीम के अगले हेड कोच Manolo Marquez बनने जा रहे हैं। AIFF की इस मीटिंग के अंदर से ना भाई बहुत सारी चीजें सामने निकल कर आई है, इनके ऊपर भी चलते हैं। लेकिन उससे पहले भाई आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार। बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते, कर दिया करो यार, अच्छा लगता है दिल को, टैक्स नहीं लगता किसी का। खैर भाई हम सीधा अगर मीटिंग के ऊपर चले ना, भाई मीटिंग के अंदर से बात ये निकल कर आई है कि 3 कोच थे जिनके ऊपर लास्ट में फाइनल डिसीजन लिया जाना था। ये 3 कोच कौन थे भाई? Manolo Marquez, Antonio Lopez Habas और एक थे इंडियन कोच संजॉय सेन। अब इन 3 में से भाई एंटोनियो लोपेज हबास को साइड इसलिए किया गया क्योंकि उनके साथ भाई उनका एज का फैक्टर था, एज का इशू चल रहा था उनके साथ, इसलिए उनको साइड किया गया। और संजॉय सेन जो थे ना भाई उनको साइड इसलिए किया गया क्योंकि पिछले 2 साल से वो कोचिंग के मतलब पूरे भैया सर्किट से गायब थे। तो इन दोनों को साइड करके लास्ट में भैया Manolo Marquez के ऑप्शन को चुना गया है, जिनके साथ AIFF अगले 3 साल के लिए जाना पसंद कर रही है। Manolo Marquez के साथ भैया 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है और भारतीय टीम के अगले 3 साल तक आपको ये हेड कोच दिखने वाले हैं। अब यहाँ पर भाई थोड़े से लोग ना कंफ्यूज हो रहे हैं कि Manolo Marquez जो हैं ये अभी फिलहाल भैया FC गोवा के कोच भी हैं ISL के अंदर और भारतीय football टीम के हेड कोच भी बना दिए गए हैं, तो ये मैनेज कैसे करेंगे? तो देखो भाई अभी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं ना सामने, उसमें बोला यह जा रहा है कि FC गोवा के साथ जो इनका कॉन्ट्रैक्ट है ना वो 31 मई 2025 तक है, यानी तब तक ये FC गोवा के साथ भी कंटिन्यू करेंगे और भारतीय football टीम के जब भी इंटरनेशनल मैचेस होंगे तो वहां पर भी ये कोचिंग करेंगे। जब FC गोवा के साथ इनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा ना 31 मई 2025 को, उसके बाद भारतीय football टीम के भाई ये फुल टाइम बेसिस पर नेशनल हेड कोच बन जाएंगे। क्योंकि भाई मैंने पहले भी वीडियो के अंदर बात करी थी कि Manolo Marquez के साथ Indian football फेडरेशन जाना इसलिए पसंद कर रहा है क्योंकि इंडिया के अंदर इनको काफी एक्सपीरियंस हो चुका है, Indian football के साथ काफी फेमिलियर ये हो चुके हैं, ISL के अंदर अच्छा एक्सपीरियंस लेकर बैठे हुए हैं। और सबसे बड़ा जो इनका प्लस पॉइंट है ना भाई, यंगस्टर्स को किस तरीके से डेवलप करना है, उनकी गेम को कैसे डेवलप करना है, वो बहुत अच्छे तरीके से इन्हें पता है। और नेशनल टीम के लिए भाई मैं पहले भी बता चुका हूँ, बहुत सारे खिलाड़ी इन्होंने बनाए हैं, आकाश मिश्रा, आशीष राय, जय गुप्ता, लिस्टन कोलासो, मोहम्मद यासिर, हितेश शर्मा, ये सारी भैया इन्हीं की बनावट है। काफी लोग भाई खुश हैं AIFF के इस डिसीजन से कि Manolo Marquez के ऑप्शन के साथ जाया जा रहा है, क्योंकि भाई सबको पता है किस तरीके से वो जो एक ब्रांड ऑफ football खिलाते हैं ना, कुछ वैसे ही डिमांड है भारतीय football फैंस की, और जिस तरीके से वो प्लेयर्स को डेवलप करते हैं तो लोगों को वो भी काफ़ी पसंद है। इसलिए Manolo Marquez के ऑप्शन के साथ काफ़ी सारे लोग भाई खुश नज़र आ रहे हैं। लेकिन इनके साथ जो एक टैग है ना, वो इंटरनेशनल वाला नहीं है, क्योंकि भाई काफ़ी लोग ये भी कह रहे थे कि अगर AIFF इंटरनेशनल एक्सपीरियंस वाले कोच को ढूंढ रहे हैं तो Manolo Marquez के पास वो तो है ही नहीं। लेकिन AIFF ने यहाँ पर भाई किया क्या है, उन्होंने इनकी डेवलपमेंट को देखा है, किस तरीके से खिलाड़ियों की गेम डेवलप कर रहे हैं उसको देखा है, इंडिया के अंदर इनका एक्सपीरियंस देखा है और जिस तरीके से इनका इंडियन प्लेयर्स के साथ बॉन्ड है उस चीज़ को देखा है। तो ऐसे में भाई Manolo Marquez का ऑप्शन सबसे बेस्ट नजर आया है Indian football फेडरेशन को। और अब देखने वाली बात यह होगी कि भैया अगले 3 साल के लिए Manolo Marquez किस तरीके की परफॉर्मेंस देते हैं भारतीय football टीम के साथ। और ये जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है ना 3 साल के लिए, इसको आप ऐसा मान के चल सकते हो कि AFC asian cup 2027 तक के लिए ये कॉन्ट्रैक्ट है Manolo Marquez के साथ as a Indian football head coach. मतलब भाई इनको पूरा पूरा टाइम दिया जाएगा टीम को अपने हिसाब से डेवलप करने का, अच्छा खासा टाइम मिलेगा। फीफा की जितनी विंडोज आएगी वो इनको यूटिलाइज करने के लिए मिलेगी। अभी शायद सितंबर की विंडो आ रही है, फिर अक्टूबर है, उसके बाद शायद नवंबर दिसंबर भी है। तो ये सारी चीज़ें इनको दी जाएगी, इनको अपने प्लान को, अपना जो भैया इनकी एक जो गेम है ना, जिस टाइप का ये ब्रांड ऑफ football खिलाते हैं, उन सारी चीज़ों के लिए भाई Manolo Marquez को अच्छे से टाइम दिया जाएगा टीम को अपने हिसाब से बनाने का। और AFC asian cup 2027 तक आपको Manolo Marquez दिखने वाले हैं। लेकिन इनके लिए सबसे पहला टारगेट ये होगा कि भारतीय football टीम को AFC asian cup 2027 के लिए क्वालिफाई करवाना है, जिसके क्वालिफायर्स आने वाले कुछ ही महीनों में स्टार्ट हो जाएंगे। तो भाई आप कितने खुश हैं इस अनाउंसमेंट से कि Manolo Marquez को हेड कोच बना दिया गया है? कमेंट सेक्शन में भाई अपने थॉट्स और अपने ओपिनियंस बता सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई ना तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे की वीडियोस आप लोगों के पास आती रहे। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में अगली कहानी के साथ। जय हिंद।